Hey guys welcome back to my channel. जैसा कि इसके पहले की वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया था ईद रिलेटेड आउटफिट और मैंने आपसे कहा भी था कि मैं सेकंड पार्ट लेकर ज़रूर आऊँगी। कुछ दिनों में ईद आने वाली है और आप सबने कुछ ना कुछ अपने लिए स्टिच करवा ही लिया होगा और अगर किसी ने नहीं करवाया होगा तो आप इस वीडियो के हेल्प से अपने लिए कुछ ना कुछ डिज़ाइन करवा सकते हो। तो आज मैंने आपके लिए एक नहीं बल्कि दो आउटफिट के आइडिया लेकर आई हूँ। तो फ़र्स्ट आउटफिट है ये चिकनकारी नेट में है। इसका जो फैब्रिक है वो चिकनकारी नेट में है और इसका कलर थोड़ा सा लाइट पिंक शेड में है जो कैमरा कैप्चर नहीं कर पा रहा है। इसमें हमने कॉटन की लाइनिंग का यूज़ किया है, टू मीटर फैब्रिक का यूज़ किया है इसमें हमने। नीचे कटवर्क्स बने हुए हैं इसमें। सिंपल सी स्ट्रेट कुर्ती दी है इसकी, फुल लेंथ कुर्ती है, elbow sorry toe length kurti है इसकी। नेक हमने इसका सिंपली से स्वीट हार्ट नेक दिया है और इसकी जो स्लीव्स है वो एल्बो लेंथ स्लीव्स है और उस पर भी हमने थोड़ी सी कट वर्क की डिटेलिंग दे दी है। हमने इसमें कोई भी लाइनिंग नहीं लगाया है, इसे थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट रखा है स्लीव्स को। बहुत ही सिंपल ये कुर्ती स्टिच की है, लेकिन ये बहुत ही स्मार्ट लुक देता है क्योंकि इसका फैब्रिक बहुत ही रिच था। देख सकते हो आप। और इसका जो बैक है, बैक बिल्कुल सेम है, फैब्रिक बिल्कुल सेम है, बस इसका जो गला था वो हमने छोटा सा राउंड नेक में बना दिया है क्योंकि इसमें ज़्यादा काम करने की ज़रूरत नहीं थी। ऑल ओवर लुक देख सकते हो। और इसकी बॉटम की बात करें तो हमने इसमें सर्कुलर का सर्कुलर प्लाजो बनाया है। टोटल इसमें 2.5 मीटर जॉर्जेट फैब्रिक का यूज़ किया है। इसका घेरा देख सकते हो आप, वन एक पैर का। ऊपर जॉर्जेट फैब्रिक और इसके अंदर लाइनिंग के लिए हमने सैंटोन की फैब्रिक लगाई हुई है। बेल्ट में हमने इसकी नेफा पट्टी लगाई है, कोई भी इलास्टिक नहीं लगाकर। इसकी लाइनिंग सेंटोन की और सिर्फ और सिर्फ इसमें हमने टू मीटर लाइनिंग का यूज़ किया हुआ है। स्ट्रेट प्लाजो की तरह कट करके उसे उसमें अटैच किया है। नीचे फोल्ड करके हेमिंग के लिए हमने इसमें पीकू कर रखा है। सेम कलर में हमने कॉम्बो कॉन्ट्रास्ट किया है और दुपट्टा भी इसका सेम कलर में है। दुपट्टा बिल्कुल प्लेन जॉर्जेट का दुपट्टा 2.5 मीटर का कपड़ा लेकर हमने दुपट्टे की तरह उसे कट कर लिया था। आगे आप देखेंगे। इसका बॉटम कुर्ती और दुपट्टा तीनों भी सेम कलर में है। देखिए कितना ब्यूटीफुल सा लुक आ रहा है। और हाँ गाइज, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो उसे सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरे वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए।
ऑल ओवर लुक देख सकते हो आप। ये इसका दुपट्टा है, सेम कलर में इसका दुपट्टा है। कैमरा से कैप्चर नहीं कर पा रहा कलर को। तो चलिए बढ़ते हैं अब हम सेकेंड आउट आउटफिट की तरफ़। ये एक ऑफ़ वाइट कलर में इसका पहले आप फैब्रिक देख लीजिए, कितना ब्यूटीफुल सा फैब्रिक है। खादी सिल्क में वर्क किया हुआ है, सीक्वेंट वर्क किया हुआ है इसके ऊपर। कितना ब्यूटीफुल सा, और ये ऑफ़ वाइट पर गोल्डन कलर का वर्क किया हुआ है। शॉर्ट कुर्ती बनाई है इसकी हमने। इसका नेक हमने लीफ नेक लीफ नेक की डिटेलिंग दी है और स्लीव्स पर भी हमने फुल वर्क वाला स्लीव्स बनाया है ताकि थोड़ा सा ना फेस्टिवल वाइब्स आए। देखिए आप ऑल ओवर लुक कितना प्यारा है इसका। अंदर हमने इसके लिए टाफेटा सिल्क की लाइनिंग लगाई है। टू मीटर टू सवा दो मीटर फैब्रिक का यूज़ किया था I think इसके अंदर हमने। और लकीली हमें सेम कपड़े में प्लेन फैब्रिक मिल गया था जिसको हमने बैक में यूज़ किया। कम कॉस्ट में इस तरह के ड्रेस आप बना सकते हो। फ्रंट पर एम्ब्रॉयडरी एम्ब्रॉयडरी का कपड़ा लगाकर बैक प्लेन करके बहुत ही प्यारा सा आउटफिट बन जाएगा। और इस पर हमने राउंड नेक देकर एक डोरी लगाकर इस तरह से हमने टेसल और लटकन बनाकर लगा दिया है बचे हुए फैब्रिक का। उसे लेस से अटैच किया है और पीछे हमने डॉट्स दिए हुए हैं। बॉटम इसका फुल फ्लेयर गरारा है, नी लेंथ वाला गरारा, देख सकते हो। जो हमने बैक पर कपड़ा लगाया था ना, उसी को हमने ज़्यादा लेकर के उसका ही गरारा बनाया है उसी फैब्रिक का, और अंदर हमने सेम कलर की लाइनिंग का यूज़ किया हुआ है। तीन, साढ़े तीन मीटर में ये गरारा बना है, देखिए आप। बॉटम पे हमने इसकी बारीक से लेस की डिटेलिंग की है और इसका फैब्रिक बहुत ही रिच वाला फैब्रिक था। इस बारीक लेस की डिटेलिंग करके और इसका जो नी था उस पर भी हमने इसे ब्रॉड से ले, ब्रॉड वाली लेस लगाई है ताकि वो हाईलाइट हो सके। छोटे छोटे प्लीट्स बनाए हैं उस पर हमने। कमर पर हमने तो दोनों साइड इलास्टिक लगाई है, कोई बेल्ट नहीं लगाया है। और इसकी लाइनिंग हमने टू मीटर्स दी है। देख सकते हो आप इसको कुर्ती के साथ रखने के बाद इसका लुक कितना सुंदर आ रहा है। और हाँ, इसके दुपट्टे की बात करें तो हमने इसे कॉन्ट्रास्ट कलर में रखा है। इसका जो दुपट्टा है वो वाइन कलर में हमने रखा है, देख सकते हो आप। ये हमने प्योर जॉर्जेट जो एक एम्ब्रॉयडरी वर्क वाला कपड़ा था वो फैब्रिक ढाई मीटर लेकर उसी का हमने दुपट्टा बनाया है। देखिए कितना ब्यूटीफुल सा लुक आ रहा है। और इस कलर के साथ आप कोई भी कलर का दुपट्टा पेयर कर सकते हो, जैसे रेड, मरून, ब्लैक, कोई भी। देखिए, वीडियो पसंद आती हो तो इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा। Thank you.